दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज़ हुई action romantic drama movie Shatranj का, जिसकी लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं mithun chakraborty, Jackie shroff, divya bharti, juhi chawla, kader khan, साहिला चड्डा, किरण कुमार, अरुण बख्शी, विकास आनंद, शक्ति कपूर, उषा नटकरनी, दिनेश हिंगू और सरफराज खान। इसके अलावा इस फिल्म के स्टोरी राइटर हैं संजीव दुग्गल और इस फिल्म का स्क्रीन प्ले लिखा है संजीव दुग्गल और यूनुस सजावल ने और डायलॉग्स लिखे हैं kader khan ने। और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है अजीज़ सजावल ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं अरुण एस ठाकुर। अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो ये कहानी है तीन भाइयों की, यानी धर्मराज, डिंकी और डीनू, और इन किरदारों को kader khan, mithun chakraborty और Jackie shroff निभाते नजर आएंगे। और जहां ये तीनों भाई अनाथ हैं और धर्मराज ही अपने छोटे भाइयों की परवरिश करता है। और ये तीनों भाई एक गैरेज चलाते हैं और एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। और धर्मराज को हमेशा से ही लड़कियां बुरी लगती हैं और वो अपने भाइयों के आसपास भी लड़कियों को भटकने नहीं देता। मगर फिर कहानी में एंट्री होती है रीनू यानी divya bharti की, जो अपनी वैन ठीक करवाने इन भाइयों के गैरेज आती है और वो डीनू यानी Jackie shroff को पसंद करने लग जाती है। और डिंकी यानी mithun chakraborty, जो वैसे भी थोड़ा रंगीन मिजाज का आदमी है, वो राधा यानी juhi chawla को देखते ही उस पर फिदा हो जाता है। इसके बाद धर्मराज को डीनू और रीनू के अफेयर के बारे में पता चल जाता है और वो रीनू को बेइज्जत करके अपने भाई से दूर रहने का कहता है। और इसी वक्त डिंकी और डीनू अपने भाई के खिलाफ जाते हुए घर छोड़ देते हैं। और अब देखना यह है कि आखिर ऐसी क्या वजह है कि धर्मराज औरत ज़ात से इतनी नफरत करता है और इसके आगे फिल्म की कहानी क्या रहती है, इसका पता आप फिल्म देखकर लगा सकते हैं। अब बात करें इस फिल्म की डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले के बारे में तो डायरेक्टर अजीज़ सजावल ने इस फिल्म में डिसेंट डायरेक्शन की है। और स्क्रीन प्ले राइटिंग के हवाले से देखें तो फिल्म का फर्स्ट हाफ स्टोरी और कैरेक्टर बिल्डअप में थोड़ा ज़्यादा वक्त ले लेता है, जहां फिल्म का फर्स्ट हाफ ऑडियंस को 30 से 40 मिनट्स के बाद ही कनेक्ट कर पाता है। और फिर फिल्म के सेकंड हाफ में स्टोरी काफ़ी हद तक इंगेजिंग फैक्टर क्रिएट करने में कामयाब होती नज़र आती है। और डायलॉग्स की बात करें तो इस फिल्म में हमें ठीक ठाक डायलॉग्स भी सुनने को मिलते हैं और साथ ही साथ फिल्म के एक्शन सीक्वेंसेस भी काफ़ी बढ़िया हैं। और म्यूज़िक की बात करें तो इस फिल्म का साउंड ट्रैक काफ़ी शानदार है, जिसके तकरीबन सारे ही गाने काफ़ी रिफ्रेशिंग टच देते हैं। अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो Jackie shroff का ये रोल इस फिल्म का मोस्ट इम्पैक्टफुल रोल था, जिसे उन्होंने बेहद शानदार और अपनी काबिलियत के दम पे काफ़ी खूबसूरती से निभाया और अपने इस किरदार के साथ बाखूबी इंसाफ किया। और mithun chakraborty की बात करें तो वो इस फिल्म में एंटरटेनिंग फैक्टर क्रिएट करने में काफ़ी अहम किरदार निभाते नजर आए और उन्होंने भी अच्छा काम किया।
इसके अलावा फिल्म की हीरोइंस divya bharti और juhi chawla की बात करें तो ये दोनों बहुत खूबसूरत नज़र आईं और दोनों ने ही शानदार परफॉर्मेंस दी है। और फिल्म की बाकी कास्ट ने भी अच्छा काम किया, ख़ास तौर पे kader khan और किरण कुमार ने तो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है। ओवरऑल देखा जाए तो shatranj एक शानदार मूवी है जिसमें आपको अच्छी परफॉर्मेंसेस के साथ साथ एक यूनिक स्टोरी प्लॉट देखने को मिलेगा। और मैं आप सभी को ये मूवी रेकमेंड करूंगा, आप सब भी इस शानदार मूवी को ज़रूर देखिएगा।